हेलो बच्चों, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे इस चैनल पर गुंजन पाठ्यपुस्तक की कक्षा तीन की जो सीरीज़ चल रही है, उसमें आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ पाठ ग्यारह पिकनिक का भाषा ज्ञान। इसके एक से लेके दस तक पाठ और ग्यारहवां पाठ का जो पठन है और जो प्रश्नोत्तर है वो मैं पहले करा चुकी हूँ, जो आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं या आप इंडिविजुअल कोई भी वीडियो भी सर्च कर सकते हैं। तो आज शुरू कर रही हूँ मैं इसका भाषा ज्ञान। भाषा ज्ञान में कुछ पाँच प्रश्न हैं, जिन्हें मैं एक एक करके यहाँ पर आपको समझाऊँगी और उनके उत्तर भी बताऊँगी। तो पहला प्रश्न है, लिंग बदलो। लिंग का मतलब ही होता है जेंडर, यानी कि जो हम स्त्री या पुरुष जेंडर नहीं, हम इसे एक तरीके से इंग्लिश में हमें इसे जेंडर या मैस्कुलिन एंड फेमिनिन वर्ड्स बोलते हैं, बट यहाँ पर हम लिंग का मतलब है जो लड़कों के लिए इस्तेमाल होते हैं जो शब्द और जो लड़कियों के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो पहला जैसे अध्यापक, अध्यापक का लिंग बदलकर होता है अध्यापिका। माली, मालिन, बच्चा, बच्ची, पुत्र, पुत्री, बेटा, बेटी, नौकर, नौकरानी, देवर, देवरानी, आदमी, औरत। ये सभी हमारे लिंग बदलो हैं। अगला प्रश्न है हमारा, रा को छोटा ऊ और बड़े ऊ की मात्रा के साथ जोड़कर शब्द लिखो। रा के विभिन्न रूपों के जो जो वीडियो है वो मेरे चैनल पर आपको ग्रामर में मिल जाएगा, उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसमें देख सकते हैं। और यहाँ पर भी मैं आपका जो रूपा डरी नहीं वाला पाठ था इसी पाठ्यपुस्तक का, उसमें भी ये बात बताई गई है। तो रा के पीछे ऊ और बड़े ऊ की मात्रा लगाकर हम इन शब्दों को बनाएँगे। बाकी सभी मात्राओं के के अकॉर्डिंग नहीं लगाई जाती है ऊ की मात्रा रा के साथ, ये अलग तरीके से लगाई जाती है। जैसे कि आपको दिख रहा है, पहला दिया हुआ है रू, यहाँ पर थोड़ी सी वो हुई है, यहाँ पर ये वाला रा नहीं आपका, ये वाला रा आता है, ऐसा वाला रा। तो ये रा आपका बनता है आपके रा के साथ छोटा ऊ लगाने से, जैसे रुपए, रुकावट और रुका। ये सभी शब्द जो हैं आपके रा के शब्द हैं। यहाँ पर रुपए की स्पेलिंग में भी हम ये वाला रा बनाते हैं, ठीक है। रुपए, रुका और रुकावट। उसके अलावा आपका जो बड़ा ऊ है, यानी कि जिसे हम रू पढ़ते हैं, उसमें बड़े ऊ की मात्रा के साथ लगाया जाता है, जैसे ज़रूरतमंद, रुमाल और रूप।
रुमाल और रूप। तो इसी तरीके से अब हमें कुछ और शब्द बनाने हैं जिनमें हम रू और रू की मात्रा को का प्रयोग करेंगे। यानी कि छोटा रू, रा रा के साथ छोटे की मात्रा और रा के साथ बड़े की मात्रा के साथ हम कुछ शब्दों का प्रयोग करेंगे और कुछ शब्द बनाएँगे। जैसे सबसे पहला आपका छोटे रा के साथ छोटे ऊ की मात्रा। रा के साथ छोटे ऊ की मात्रा के जो शब्द हैं आपके, वो हैं रूपाली, रुपेश, रुकना। और रा के साथ बड़े की मात्रा वाले शब्द हैं गुरु, रूपवती, शुरू, करूँ। ठीक है? ये आपके रा के साथ जो अलग अलग रूप हैं, रा के साथ ऊ की मात्रा लगाने पर जो अलग अलग शब्द बनते हैं, उस तरीके से बताया गया। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो रा के साथ ऊ की मात्रा होती है, वो रा के पीछे लगाई जाती है, ना कि रा के नीचे। ठीक है? अब हमारा प्रश्न नंबर तीन है, हम तुरंत इधर उधर छुप गए। इस वाक्य में छुप गए क्रिया है। जैसे कि आप जानते हैं, क्रिया का मतलब होता है काम। तो जो जिन शब्द, जिस शब्द से कुछ करने या होने का पता चलता है उसे क्रिया कहते हैं। काम का इन साधारण में हम जो भाष बा, बात बोलते हैं काम के लिए वो क्रिया शब्द है, या हम क्रिया के लिए जो साधारण भाषा में शब्द बोलते हैं वो काम है। तो जिन शब्दों से किसी काम के बारे में पता चलता है वो हमारे क्रिया शब्द है। और सबसे बड़ी बात होती है क्रिया शब्द के पीछे ना का प्रयोग होता है, ना और आ की मात्रा, यानी कि जैसे छुप, तो इसके पीछे हम छुपना, गए यानी कि जाना। ठीक है, अब पाठ में से ढूंढकर कुछ क्रिया शब्द लिखने हैं हमें, यानी कि जो हमारा ये पाठ है पिकनिक, इसमें कुछ क्रिया शब्द दिए गए हैं उन्हें लिखना है। पहला है खिल गए, दूसरा देखने लगा, आई थी, डाल दें, आ रहे थे, सोचें, करने लगे या छिप गए। तो ये सभी क्रिया शब्द के पूरे पूरे वाक्य थे, पर यहाँ पर हमें सिर्फ क्रिया शब्द बताने थे तो मैंने आपको वही बताए हैं। अगला है प्रश्न नंबर चार, जो कि एक उदाहरण पहले दिया गया है, मेरी जेब में फूटी कौड़ी भी नहीं थी। यहाँ पर ये जो है मुहावरा है, फूटी कौड़ी नहीं थी। तो इस वाक्य में फूटी कौड़ी भी नहीं है का अर्थ है बिल्कुल पैसा ना होना। मुहावरे ऐसे शब्द होते हैं जिनका शाब्दिक अर्थ उनके भावार्थक जो अर्थ होता है उससे अलग होते हैं, यानी कि उनके द्वारा जो भाव प्रकट किए जाते हैं वो अलग होते हैं और शब्द अलग होते हैं। जैसे आसमान सिर पर उठाना, अगर मैं मुहावरा बोलती हूँ इसका मतलब ये नहीं होता है कि हमने आसमान को सच में अपने सिर पर रख लिया, इसका मतलब होता है बहुत शोर करना। इसी तरीके से आँख का तारा, यानी कि आँख का तारा मतलब ये नहीं कि जो कोई स्टार है वो हमारी आँख का तारा है, उसका मतलब होता है बहुत प्यारा होना, बहुत प्यारा होना किसी का। ठीक है, तो शब्दों का वह समूह जो अपने सामान्य अर्थ छोड़कर उससे अलग कोई विशेष अर्थ दे, मुहावरा कहलाता है। आपको पहले बताया जिसका जो शाब्दिक अर्थ है वो उसके भावार्थक से अलग हो, यानी कि भाव, यानी कि उसके जो मुख्य अर्थ है उससे अलग है, वो मुहावरा कहलाता है।
अब यहाँ पर कुछ मुहावरे दिए गए हैं, उन मुहावरों का प्रयोग करके वाक्य बनाने हैं। मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग करें। पहला है, छप्पर फाड़ कर देना। तो उसका, इसका मतलब होता है कि बहुत आवश्यकता से या अपेक्षा से बहुत अधिक मिल जाना। भगवान ने आज मुझे छप्पर फाड़ कर खुशियाँ दी हैं। छप्पर फाड़कर मतलब आप ये समझ लीजिए जितना हमने नहीं सोचा था उससे बहुत ज़्यादा मिल जाना। दूसरा है खुशी से खिलना, यानी कि बहुत प्रसन्न होना। टॉफ़ी देखकर बच्चों के मुंह खुशी से खिल गए। हक्का बक्का रह जाना, यानी कि हैरान रह जाना, आश्चर्यचकित हो जाना। अपनी गलती सामने आने पर पूजा हक्का बक्का रह गई। अगला है हमारा जो प्रश्न नंबर पाँच है, मैं या मैं लिखकर खाली स्थान भरो। जो मैं है वो हमारा योजक चिन्ह के रूप में प्रयोग होता है, हम इसे इंग्लिश में हम इसे कंजक्शंस कहते हैं, सॉरी प्रपोजिशंस कहते हैं, और हिंदी में इसे समुच्चय बोधक शब्द कहा जाता है। और मैं जो कि आई के लिए यानी कि खुद के लिए प्रयोग किया जाता है। मेरे साथी में नीलेश बहुत समझदार था। यहाँ पर मैं आएगा क्योंकि वो दो चीज़ों के बीच के बारे में बता रहा है। अगला है, मैं अपने मित्रों के साथ तरण ताल की ओर गया। यहाँ पर मैं अपने बारे में बताया गया, मैं और मेरे दोस्त तालाब की तरफ गए। नंबर तीन है, मेरी जेब में फूटी कौड़ी नहीं थी, यानी कि मेरे पास फूटी कौड़ी भी नहीं थी। आज उन्होंने अनजाने में ही एक ज़रूरतमंद की मदद की, यानी कि यहाँ पर यहाँ पर जो आ, मदद करना है वो अनजाने में की थी तो उसमें पता नहीं था, यानी कि यहाँ पे मैं खुद का प्रयोग नहीं है, किन्हीं दो चीज़ों के बारे में है। उसकी इतनी सी इच्छा भी मैं पूरी नहीं कर पाऊँगा। यहाँ पर ये माली बोल रहा है कि मैं अपने लिए कि मैं उसकी इतनी छोटी सी भी इच्छा पूरी नहीं कर पाऊँगा। तो यही बहुत बड़ा डिफरेंस है मैं और मैं में। और सबसे बड़ा जो लिखने का तरीका में फ़र्क है वो मैं जो कि कंजक्शन यानी कि जो योजक चिन्ह के रूप में प्रयोग होता है उसमें एक मात्रा यानी कि छोटे एक ही मात्रा आती है, और मैं जो कि आई यानी कि खुद के लिए प्रयोग होता है उसमें बड़े एक ही मात्रा आती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो उपयोगी लगे होंगे। अगर आपको उपयोगी लगे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरीके के यूज़फुल वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।